Welcome to my channel, I am Neha Narang. तो आइए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आइए आज हम दशविध गमक के बारे में पढ़ते हैं। दशविध का मतलब क्या होता है? दस प्रकार। गमक के जो दस प्रकार हैं उनको दशविध गमक कहा गया है। दशविध गमक का जो प्रयोग है वो दक्षिण संगीत में किया जाता है। दक्षिण संगीत में गमक के दस प्रकार माने गए हैं, इसी को ही दशविध गमक कहा गया है। ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी कंपटीशन एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए इसको डिटेल से हम पढ़ते हैं। दक्षिण संगीत में गमक के विविध प्रयोगों का एक विशेष महत्व है। मूल रूप से प्राचीन ग्रंथों में गमक के सात और पंद्रह भेद विशेष प्रकार से उल्लेखित हैं। मैं आपको बता दूं कि जो पंद्रह प्रकार हैं, उत्तरी संगीत में आपके गमक के पंद्रह प्रकार माने गए और यही हम संगीत परिजात ग्रंथ की बात करें तो उसमें भी गमक के पंद्रह प्रकार माने गए हैं। दक्षिण संगीत में गमक के दस प्रकार माने गए हैं। फर्स्ट है आपका आरोहणम। तो आरोह का मतलब क्या है? जब हम नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं तो इसमें गमक में क्या होगा, जब हम स्वर को स्वर हमारे नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे वो आपका आरोहणम कहलाएगा, जिसमें स्वरों का आरोह क्रम हो। आरोह क्रम यही आपका नीचे से ऊपर जाना, जैसे सारे गामा पाधा नी सा। सेकंड है आपका अवरोहणम। इसमें क्या होगा, जिसमें स्वरों का क्रम जो आपका है अवरोह क्रम से हो, यानी कि ऊपर से नीचे की ओर। इसमें क्या होता है, स्वर ऊपर से नीचे की ओर आते हैं, जैसे सा नी धा पा मा गा रे सा। जैसे कि आप देख रहे हो सा के ऊपर बिंदु है तो ये आपका तार सप्तक का सा है। थर्ड है आपका सफुरित। सफुरित में क्या होता है, इसमें एक ही स्वर को दो दो बार बोला जाता है। इसमें एक ही स्वर को हम दो बार गाते हैं, जैसे सा सा रे रे गा गा मा मा पा पा धा धा नी नी सा सा। तो एक ही स्वर को दो दो बार बोला जा रहा है, सा को दो बार रिपीट कर दिया, रे को दो बार, गा को दो बार, ठीक है। त्रिपुच्छम, इसमें आपको नाम से क्लियर हो रहा है, त्रि का मतलब तीन। इसमें क्या होगा, एक ही स्वर को तीन तीन बार बोला जाता है, जैसे सा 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 रे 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 गा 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 मामा मा पापा पा धा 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 नी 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 सा सा सा। तो इसमें एक ही स्वर को तीन बार बोला जाएगा। फिफ्थ है आपका कंपितम। कंपितम, ठीक है, एक स्वर पर थोड़ा रुक रुक कर तत्काल द्रुत गति से यानी कि तेज गति से उसी स्वर का उच्चारण हो। एग्जाम्पल है आपका प प प प म म म म आदि, या फिर ये भी हो सकता है म म प प प। नेक्स्ट है आपका आहतम। दो भिन्न स्वरों का समाहार आरोहण में श्रृंखलाबद्ध ढंग से उच्चारण करना। दो भिन्न भिन्न स्वर, आपके दो अलग अलग स्वर होंगे जिसको हम आरोही क्रम में गाएंगे, गाते हैं, जैसे सारे रेगा गामा मापा। तो इसमें क्या हो रहा है, आपके स्वर दो रह रहे हैं, लेकिन जो दो स्वर हैं वो अलग अलग हैं और जो स्वरों का क्रम है वो कैसा है, आरोही क्रम, सारे रेगा गामा मापा।
नेक्स्ट है आपका सेवन्थ है आपका प्रत्याहतम। दो भिन्न स्वरों को आहतम के समान अवरोहात्मक उच्चारण जैसे सानी, निधा, धापा, पामा, मागा, गारे, रेसा। तो इसमें क्या हो रहा है कि आहतम में हमने देखा था कि जो दो भिन्न भिन्न हमारे अलग अलग स्वर थे उसको हम आरोही क्रम में गा रहे थे उस, और प्रत्याहतम में क्या है कि इसमें जो दो अलग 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 स्वर हैं वो आपके अवरोही क्रम में होंगे, सानी, निधा, धापा, पामा। इसमें क्रम जो है अवरोही क्रम रहेगा, स्वर ऊपर से नीचे की ओर आएंगे। एट्थ है आपका आंदोलन। प्रथम दो स्वर ह्रस्व, तत्पश्चात गुरु व प्लुत तथा अंतिम में लघु का प्रयोग करना, जैसे सा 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 आ, सा सा सा। नाइन्थ है आपका ढालम। एक, दो या फिर अनेक स्वरों के अंतर पर दो स्वरों का अवरोही उच्चारण, अवरोही क्रम से उच्चारण करना इसमें भी, जैसे साधा, सापा, सा मा। तो जो ये सा है ये आपका तार सप्तक का सा है, जिस सा के ऊपर बिंदु आ जाए वो आपका तार सप्तक का सा होता है। तो जो अंतर है वो आपका एक स्वर का भी हो सकता है, दो का भी हो सकता है। इसमें कैसे है, सा धा, बीच में कौन सा स्वर आता है, नहीं, तो इसमें एक ही स्वर का अंतर हो गया। यही हम सा पा की बात करें तो बीच में आपके दो स्वर आते हैं, नी धा, और यही हम बात करें सा मा तक का तो बीच में आपके कितने स्वर आ गए, नी धा पा, तीन स्वरों का अंतर। तो ये स्वर का अंतर कितना भी हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मूर्छना। मूर्छना गमक, आरोह अवरोह क्रिया एक साथ करना आपकी मूर्छना गमक कहलाती है। जैसे सारे गामा पाधा निसा साने धापा मागा रेसा। वैसे हमने जब मूर्छना पढ़ा भी था, जब हमने टॉपिक किया था मूर्छना का, तो उसमें भी हमने यही पढ़ा था कि जो मूर्छना होती है इसमें क्या होता है, आरोह और अवरोह दोनों होते हैं, ठीक है। अब इन दशविध गमकों पर विचार करने से ज्ञात होता है कि इनके कई रूप अलंकारों के समान हैं। Thank you.